सभी किसान मित्रों को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel infotech farming leader में। किसान मित्रों, दिनांक है आज 25 जुलाई 2022, वार है सोमवार। समय हुआ है अभी हाल फिलहाल एक बजे है। वीडियो आपके पास आएगा सवा एक तक। बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मंडी इंदौर की चोइथरा मंडी। इंदौर की चोइथरा मंडी के साथ साथ मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे बड़ी मंडी शाजापुर मंडी, उसी के साथ में एक आंध्र प्रदेश की विशाखापट्टनम मंडी की बात करेंगे, साथ ही साथ पुणे मार्केट यार्ड मंडी की बात करेंगे। पुणे मार्केट यार्ड मंडी का मैं आपको कल का भाव बताऊंगा और शाजापुर, इंदौर और आंध्र प्रदेश की विशाखापट्टनम मंडी का आज का भाव बताऊंगा। पुणे मार्केट यार्ड मंडी संडे को भी चालू होती। महाराष्ट्र नासिक साइड में बहुत सारी ऐसी मंडियां हैं जो संडे को भी चालू रहती है। तो कल मंडी चालू रही थी पुणे मार्केट यार्ड की, और उसी मंडी का कल का जो 24 जुलाई 2022 का मैं आपको कल का भाव बताऊंगा। साथ ही साथ आंध्र प्रदेश की विशाखापट्टनम मंडी का आज का ताजा भाव बताऊंगा, शुरुआती नीलामी का। साथ ही साथ शाजापुर मंडी का मैं फाइनल भाव बताऊंगा, इंदौर की चोइथरा मंडी का शुरुआती नीलामी का भाव बताऊंगा। फाइनल भाव इंदौर मंडी का शाम को साढ़े छह बजे आपको देखने को मिलेगा। आज सुबह वीडियो जो साढ़े आठ से साढ़े नौ के बीच में आता है वो किसी कारणवश नहीं आ पाया, उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे किसान भाइयों मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे बड़ी मंडी शाजापुर मंडी। शाजापुर मंडी में आलू, प्याज, लहसुन तीनों जिनसों की कितनी आवक देखने को मिली है, तो सबसे पहले हम आवक की बात करेंगे। आवक की अगर बात करें तो 1500 कट्टे लहसुन की आवक देखने को मिली है। वहीं अगर प्याज की बात करें तो 12 से तेरह हजार कट्टे प्याज की आवक देखने को मिली है। लहसुन के अगर भाव की बात करें तो हल्की क्वालिटी की जो लहसुन है, बारीक लहसुन दो सौ रुपये प्रति क्विंटल से लगा के छह सौ रुपये प्रति क्विंटल तक बिक रही है। मीडियम क्वालिटी की छह सौ से लगा के पंद्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल और इक्का दुक्का लाट पंद्रह सौ से लगा के जो बम गोला साइज के जो आ, आता है लहसुन गार्लिक पंद्रह सौ से लगा के बाईस सौ रुपये के बीच में इक्का दुक्का लाट बिके हैं, एक दो लाट बस, ज़्यादा नहीं। मॉडल भाव पाँच सौ से लगा के पंद्रह सौ के बीच का है लहसुन का। पाँच सौ से बारह सौ के बीच में बहुत ज़्यादा लहसुन बिक रही है, बहुत सारे लोड बिके हैं। वहीं बारह सौ से लगा के पंद्रह सौ के बीच में दो चार लोट और एक दो लोट पंद्रह सौ से लगा के बाईस सौ के बीच में बिका है शाजापुर मंडी में। बात करते हैं प्याज की। जो बारीक हल्की जो प्याज होती है जिसमें खादू आ जाता है, कैप्सूल गोल्टी आती है, ये दोनों क्वालिटी का जो प्याज है वो बिक रहा है अभी शाजापुर मंडी में पचास रुपए से लगा के डेढ़ सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से। वहीं अगर बात करें हम गोल्टा गोल्टी की तो डेढ़ सौ रुपये से लगा के चार सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से डेढ़ गोल्टा गोल्टी बिक रहा है। लड्डू प्याज की बात करेंगे तो चार सौ से लगा के छः सौ रुपये मोटा माल अगर की बात करेंगे तो करीबन 600 से लगा के 800 रुपये और मीडियम प्याज की बात करेंगे तो 800 से लगा के साढ़े आठ सौ, नौ सौ रुपये। वहीं फुल गोला बम आलू के अगर सॉरी प्याज की अगर बात करें, बेस्ट क्वालिटी का जो प्याज है, फुल साइज का एक्सपोर्ट क्वालिटी का जो प्याज आता है, हालांकि इंदौर मंडी में इतना अच्छा प्याज आता नहीं है, लेकिन कहने में मैं यही बोलता हूँ हमेशा एक्सपोर्ट क्वालिटी का प्याज। उसका मेन कारण बता दूं आपको, सबसे ऊपर जो प्याज बिकता है उसे वही बोल पाएंगे, इससे ज्यादा कुछ नहीं बोल पाएंगे। तो जो फुल गोला साइज का प्याज है शाजापुर मंडी में, वो बिका है 900 से लगा के एक हजार पचास रुपए तक, इक्का दुक्का लाट ग्यारह सौ रुपए तक बिका है पूरी मंडी में। तो प्याज की अगर बात करें हम भाव की कि ऊपर बिक रहा है या नीचे बिक रहा है, प्याज हल्का है, आ, मतलब प्याज का जो रेट है वो नीचे डाउन हुआ है या ऊपर गया, तो 600 से 700 रुपये डाउन हुआ है प्याज का रेट पिछले 15 दिन के अंदर अंदर। यानी कि आज से 15 दिन पहले जो प्याज का रेट था हमारी शाजापुर मंडी में 1500, 1600, 1500, 1600 चल रहा था। फिर धीरे धीरे 1400, 1500 पे आया, फिर 1300, 1400 पे आया, फिर 1200, 1300 पे आया, फिर 1100, 1200 पे आया और आज मंडी में 1100 से ऊपर एक भी लोट नहीं बिका है पूरी मंडी में। तो ये सिचुएशन है प्याज की, और ये मुझे लगता है कि राखी तक रहने वाली है ये सिचुएशन। अगस्त, एक अगस्त के बाद में कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत हल्का फुल्का एक दो रुपए की तेजी देख देख सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि राखी के बाद ही हमें तेजी देखने को मिलेगी प्याज में। और एक सितंबर से लगा के पंद्रह सितंबर के बीच में जो प्याज का रेट हो सकता है वो रहेगा पंद्रह रुपए से लगा के पच्चीस रुपए के बीच में। लेकिन एक्चुअली में होगा क्या, उस टाइम पे जैसे ही रेट बढ़ेगा और उस टाइम पे भारत सरकार का जो नेफेड कंपनी है वो पचास हजार मीट्रिक टन प्याज मार्केट में निकाल देगा। फिर से मार्केट में जो प्याज का भाव है वो पाँच से सात रुपये डाउन कर देगा, पंद्रह से बीस पे माल आ जाएगा। फिर जैसे ही प्याज वो ख़त्म होगा पचास हजार मीट्रिक टन भारत सरकार का, फिर प्याज का रेट बढ़ेगा, प्याज का रेट पच्चीस से तीस हो जाएगा। फिर एक लाख मीट्रिक टन प्याज नेफेड कंपनी निकालेगी, फिर प्याज को ला के रख देगी अट्ठारह से बाईस रुपये पच्चीस रुपये तक, ठीक है। इसके बाद कुछ बरसाती प्याज आ जाएगा, उस कारण से फिर पाँच रुपए की नरमी, यानी कि पंद्रह से लगा के बीस रुपए का बीच हो जाएगा प्याज का रेट वापस से अक्टूबर के महीने में जाके। फिर अक्टूबर के महीने में जाके प्याज का रेट बढ़ने की कोशिश होगी, लेकिन उस टाइम पे फिर नेफेड कंपनी अपना एक लाख मीट्रिक टन प्याज निकाल देगी, ठीक है। उस टाइम पे फिर प्याज का रेट कम होगा, लेकिन तब तक प्याज पूरा मार्केट में खत्म हो जाएगा, कुछ कुछ किसानों के पास ही बचेगा अक्टूबर नवंबर में जाके। वहीं जो बरसाती प्याज है वो भी लगभग लगभग खत्म हो चुका है, जित, जितने किसानों ने बीज लगाया था सब खत्म हो चुका है, चाहे महाराष्ट्र हो, मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो, कहीं का भी स्टेट हो, कोई सा भी जिला हो, सभी जगह बरसात के कारण पूरा प्याज का जो बीज तैयार किया था वो खत्म हो चुका है। लेकिन कहीं कहीं पे प्याज की इतनी ज़्यादा जल्दी हो गई थी बुआई की कि प्याज ही मंडियों में आ चुका है। मैं आपको एक जानकारी दे दूं, बेंगलुरु मंडी में प्याज की चार गाड़ी, दो गाड़ी, चार गाड़ी, दो गाड़ी डेली नए प्याज की आती है। तो महाराष्ट्र में ऐसे किसान भी हैं जिनका प्याज मंडी में आ भी चुका है नया प्याज। अब बात करते हैं किसान भाइयों की, जैसे ही नेफेड कंपनी का प्याज खत्म होगा, बरसाती प्याज वैसे ही कम है, तो नवंबर दिसंबर में जाके प्याज का जो रेट है वो आसमान छुएगा। उस टाइम पे भारत सरकार कहाँ से प्याज लेके आएगी देखते हैं, ठीक है। अभी तो भारत सरकार प्याज का रेट बढ़ा नहीं रही है। जब लोगों का प्याज सड़ जाएगा, खराब हो जाएगा और बाकी जो बचा खचा है वो मंडी में बेच देंगे किसान भाई, व्यापारियों के पास भी प्याज नहीं रहेगा ज्यादातर। और इस बार बरसाती प्याज की भी कमी है, तो आपको मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ, दिसंबर जनवरी में भारत सरकार को विदेशों से प्याज मंगवाना पड़ेगा इस साल। ये सिचुएशन आने वाली है आने वाले समय में, मैं बता रहा हूँ आपको अभी से। हम बात करते हैं किसान भाइयों इंदौर की चोइथराम मंडी की। इंदौर की चोइथराम मंडी में आज बहुत कम आवक देखने को मिली है। तीस हजार पैकेट प्याज की आवक देखने को मिली है, लहसुन की आवक है दस हजार पैकेट और आलू की आवक है छह हजार पैकेट। बात करते हैं सबसे पहले आलू के भाव से। आलू लोकर की अगर बात करें तो उन्नीस सौ से दो हजार रुपये तक बिक रहा है। ज्योति की अगर बात करें तो सत्रह सौ से उन्नीस सौ रुपये बिक रहा है। एलार की अगर बात करें तो पंद्रह सौ से सत्रह सौ रुपये बिक रहा है। सोना चिप्स पंद्रह सौ से लगा के अट्ठारह सौ रुपये बिक रहा है। एटीएल पंद्रह सौ से साढ़े सोलह सौ सत्रह सौ रुपये बिक रहा है। सुपर सिक्स एक हजार से लगा के सोलह सौ साढ़े सोलह सौ रुपये तक बिक रहा है। पोखराज एक हजार से लगा के पंद्रह सौ तक बिक रहा है। सैंतीस संतानवे उत्तर प्रदेश का सैंतीस संतानवे जो ख्याति है, ये भी लगभग लगभग एक हजार से लगा के पंद्रह सौ सोलह सौ रुपये तक टच हो रहा है इंदौर की चोइथराम मंडी। आलू में बढ़िया लेवल है, कोई दिक्कत नहीं, भाव ऊपर ही जा रहे हैं दिन ब दिन। बात करते हैं गार्लिक लहसुन की। लहसुन नीमच मंडी, नीमच और मंदसौर मंडी में आज भी दो सौ रुपये प्रति क्विंटल से लगाकर साढ़े आठ हजार रुपये प्रति क्विंटल तक बिका है। कहाँ पे? नीमच और मंदसौर में। लेकिन हमारी जो इंदौर मंडी है, यहाँ पे देखिए इंदौर मंडी की भी गलती नहीं है। आप नीमच और मंदसौर मंडी में जाके देखिए, आपको जो लहसुन की वैरायटी है, क्वालिटी बहुत ही शानदार मिलेगी। वहीं हमारा जो मध्य प्रदेश का इंदौर मंडी है, यहाँ पे आप क्वालिटी देखेंगे लहसुन की तो वही भद्दा बेकार क्वालिटी की लहसुन आ रही है। देसी लहसुन ही आती है यहाँ पे, ऊटी ऊटी जी टू वगैरह रियावन वगैरह नहीं आती है। आप मुझे बताइए, जब स्टैंडर्ड क्वालिटी की लहसुन नहीं आएगी, दिखने को नहीं मिलेगी, तो व्यापारी क्या करेंगे? मन से भाव तो बढ़ नहीं पाएगा। और वैसे भी लहसुन की लेवल ही बहुत कमजोर है, इसलिए लहसुन में भी जो भाव है वो बहुत कम है। मेरा तो एक सभी किसान भाइयों से विनम्र नम्र विनम्र निवेदन है कि प्याज और लहसुन की जो खेती आप जो अभी कर रहे हैं, जितने बीघे में लगा रहे हैं, उसको नौ परसेंट घटा के, जैसे आप दस बीघे में लगा रहे हैं तो नौ बीघे में घटा दीजिए, सिर्फ एक बीघे में लगाइए। एक बीघे का प्याज एक बीघे की लहसुन लगा लीजिए। जो भाई दस दस बीघे के दोनों चीज करते हैं, और जो भाई पाँच पाँच बीघे के लगाते हैं वो आधा आधा बीघे में ही पूर्ति कर लीजिए, और जो भाई एक एक दो दो बीघे के लगाते हैं वो बंद कर दीजिए लगाना। ऑटोमेटिकली भारत सरकार कोई सी भी सरकार हो, चाहे वो भाजपा की हो, कांग्रेस की हो, कोई सी भी हो, केजरीवाल की सरकार हो, आप आम आदमी पार्टी हो, कोई सी भी सरकार हो, एनीथिंग, ये सभी लाइन पे आ जाएंगे एक साल के अंदर अंदर। जब इन्हें महंगे भाव में प्याज बाहर से खरीदने पड़ेंगे, लहसुन बाहर से खरीदने पड़ेगी, तब जाके इन, इनका जो बजट है, बैलेंस है, वो बिगड़ेगा। अभी क्या हो रहा है, अभी हमारे प्याज और लहसुन चाहे वो किसी भी रेट में जा रहे हैं विदेश, लेकिन विदेश से पैसा आ रहा है। जब ये चीज़ें कम होगी तो विदेश से हमारा देश का जो पैसा वो विदेश में जाएगा, और विदेश में पैसा हमारे देश का लेते नहीं है, वहाँ पे डॉलर चलता है, तो उसको पहले डॉलर में कन्वर्ट करो, फिर जाके वो पैसे लेते हैं, यानी कि डॉलर लेते हैं। तो इनको फिर समझ में आ जाएगा, फिर इनकी जो जीडीपी है वो नीचे जाएगी, डाउन होगी, और जो भारत की अर्थव्यवस्था है वो बिगड़ेगी। किसान जो है, भारत की जो जीडीपी है, ग्रोथ है, इसको बढ़ाने में किसान की बहुत बड़ी भूमिका है, और हमारे जैसे यूट्यूबर की भी बहुत बड़ी भूमिका है जीडीपी को बढ़ाने में। मेरे जैसे कि नहीं, मैं तो छोटा सा यूट्यूबर हूँ, कुछ भी नहीं मिलता मेरे को, खुद को दिन भर के दस बीस रुपये मिलते हैं यूट्यूब से, मैं क्या कर पाऊंगा। लेकिन जो हाँ, एक एक महीने के करोड़ों रुपए कमाते हैं यूट्यूब से, जिनके बीस बीस मिलियन व्यू आते हैं एक एक वीडियो पे, पच्चीस पच्चीस मिलियन, सौ सौ मिलियन, वो लोग भारत की जीडीपी में बहुत बड़ा योगदान देते हैं। टैक्स पूरा का पूरा पे होता है उनका, समझ रहे हैं आप बात को। तो मेरे किसान भाइयों, हमने बात करी आलू की, लहसुन की। लहसुन की जानकारी आपको दे देता हूं। लहसुन 500 से लगा के हजार रुपये प्रति क्विंटल में बारीक क्वालिटी की और मीडियम क्वालिटी की लहसुन बिक रही है। हजार से लगा के पंद्रह सौ रुपये में बेस्ट क्वालिटी की लहसुन बिक रही है। पंद्रह सौ से लगा के पच्चीस सौ रुपये में इक्का दुक्का लाट, वहीं पच्चीस सौ से लगा के पैंतीस सौ रुपये में एक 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 आध लाट, बस इससे ज़्यादा नहीं। तो ये है लहसुन की कैटेगरी। इंदौर मंडी में लहसुन खराब क्वालिटी की आ रही है, उसी कारण से भाव भी उसे वैसा ही मिल रहा है। अब हम चलते हैं प्याज की तरफ। प्याज इंदौर मंडी में आ, मेरे हिसाब से देखा जाए तो पुणे की पुणे मार्केट यार्ड मंडी जो है उससे भी कम है हाल फिलहाल। पुणे की मंडी जो है वहाँ पे मात्र चालीस पचास गाड़ी आती है, ट्रक आते हैं पुणे मार्केट यार्ड में। जब वहाँ का रेट ज़्यादा है हमारी इंदौर मंडी से, तो फिर क्या क्या मान के चले हम। हालांकि वहाँ का प्याज भी बेस्ट आता है। इंदौर मंडी में महाराष्ट्र साइड का भी प्याज आता है, लेकिन छोटी साइड का प्याज भेजते हैं वो, ज़्यादा बड़े, बड़ी साइज का प्याज इधर नहीं भेज पाते। ज़्यादा बड़ी साइज का अगर प्याज भेजेंगे तो रेट उस हिसाब से देना पड़ेगा इंदौर वाले व्यापारियों को, और फिर जो मध्य प्रदेश का प्याज है उसका भी रेट उन्हें अच्छा देना पड़ेगा, इसीलिए इधर बड़ा प्याज मांग करते ही नहीं है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं सीरियल वाइज प्याज के भाव की। हल्का जो प्याज है, मैंने आपको हालांकि प्याज का भाव बता दिया है, फिर भी बता देता हूँ। इन शाजापुर मंडी का बताया था मैंने, इंदौर मंडी का नहीं बताया है। पचास रुपये से लगा के दो सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से खादू, कैप्सूल और ख़राब क्वालिटी का जो ख़राब माल आता है, जोड़ वगैरह, भे, भेड़ा वगैरह ये आता है। दो सौ रुपये से लगा के चार सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से हमारा गोल्टी बिक रहा है। चार सौ से लगा के छः सौ रुपये में गोल्टा प्याज, छः सौ से लगा के आठ सौ रुपये में लड्डू प्याज, आठ सौ से लगा के हज़ार रुपये में हमारा मीडियम प्याज, हज़ार से लगा के ग्यारह सौ रुपये में हमारा मुक्कल प्याज, ग्यारह सौ से लगा के बारह सौ प्रति क्विंटल में हमारा फुल मोटा माल, मोटा कांदा जिसे हम बोलते हैं, और बारह सौ से लगा के तेरह सौ प्रति क्विंटल में हमारा एक्सपोर्ट क्वालिटी का जो सुपर प्याज है वो बिक रहा है इंदौर की चोइथराम मंडी में। वहीं अगर बात करें हम इक्का दुक्का लाट की, तो एक दो लोट तेरह सौ से लगा के साढ़े तेरह सौ, पौने चौदह सौ, चौदह सौ रुपये तक भी बिके हैं दो तीन लाट, ठीक है। तो ये थी किसान भाई जानकारी इंदौर की चोइथराम मंडी की। वीडियो तो बहुत बड़ा हो चुका है क्योंकि मैंने इधर उधर की बातें ज़्यादा कर दी थी, हालांकि वो बातें करना भी जरूरी है आप लोगों से। आप लोगों को उन बातों से कुछ ना कुछ तो पता चलेगा कि देश में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। अब हम बात करेंगे आंध्र प्रदेश की विशाखापट्टनम मंडी, ये है आज का भाव है और पुणे मार्केट मंडी का भाव कल का है। तो पहले हम बात करेंगे आंध्र प्रदेश की विशाखापट्टनम पट्टनम मंडी। यहाँ पर आवक हुई है बारह गाड़ी की आज। एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज जो एक दो लोट है वो सोलह सौ पचास रुपये से लगा के उन्नीस सौ ग्यारह रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका है आंध्र प्रदेश की विशाखापट्टनम मंडी में। पुणे मार्केट यार्ड की बात करेंगे, पुणे मार्केट यार्ड मंडी की बात करेंगे, चौबीस जुलाई दो हज़ार बाईस का भाव बता रहा हूँ पुणे मार्केट यार्ड का कल का, क्योंकि कल संडे था और कल मंडी चालू थी पुणे मार्केट यार्ड। आवक पचास ट्रक की थी और एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज चौदह सौ से लगा के चौदह सौ इक्यावन रुपये प्रति क्विंटल तक बिका है मेरे किसान भाइयों। तो ये थी जानकारी चारों मंडियों की। फाइनल भाव लेके आऊंगा इंदौर मंडी का और साथ साथ महाराष्ट्र नासिक साइड की बहुत सारी मंडियों के भाव लेके आऊंगा शाम को साढ़े छह बजे, जिसमें तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश का तो मैंने आपको भाव बता दिया है, तमिलनाडु का भाव बताऊंगा आपको मैं, और भी बहुत सारी जगह हैं जहाँ के महाराष्ट्र नासिक साइड के भाव बताऊंगा उसमें आपको मैं, तो बने रहिएगा। कर्नाटक के भाव बताऊंगा आपको उसमें मैं, तो बने रहिए हमारे इस यूट्यूब चैनल पर और लगे हाथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको बहुत सारी मंडियों की जानकारी, असंख्य मंडियों की जानकारी मिल सके और इंटरनेशनल मार्केट में क्या चल रहा है इसकी भी जानकारी हम आपको दे दें। मेरे किसान भाइयों, कल संडे था और मैंने साप्ताहिक समीक्षा का वीडियो नहीं बनाया। आ, उसका मेन कारण था हमारे यहाँ उप सरपंच का चुनाव था और उप सरपंच के चुनाव के कारण ही मैं वीडियो नहीं बना पाया। अगले संडे देखते हैं, अगले संडे बहुत अच्छा वीडियो लेके आएंगे आपके लिए साप्ताहिक समीक्षा का। तब तक के लिए आ, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट कर लीजिएगा। और एक निवेदन है दोनों हाथ जोड़ के मेरे सभी अन्नदाताओं से, किसान भाइयों से कि यार हमारे वीडियो जो है ना इसे आप शेयर कर दीजिए ताकि लोगों तक तो हमारे वीडियो की जानकारी पहुंच सके। इंदौर मंडी, विशाखापट्टनम मंडी, पुणे मार्केट यार्ड और शाजापुर मंडी की जानकारी प्राप्त हो सके सभी लोगों को। सभी किसान मित्रों का दिल से धन्यवाद। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।